बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि श्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सुब्हानका ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो मॉड्यूल में हम 10th class biology के चैप्टर नंबर 11 का टॉपिक 11.3.1 structure of kidney discuss करेंगे। आज के एस एल ओज हैं structure of kidney, its colour and shape, size and weight, location and structures. Start करते हैं इसके कलर एंड शेप से। अगर इसका कलर देखा जाए तो इसका कलर डार्क रेड है, यानी ब्राउन के करीब करीब, और इसकी जो शेप है वो लोबिया के बीज की तरह यानी बीन की तरह है। बात करते हैं साइज और वेट की। अगर इसका साइज देखा जाए तो इसकी लेंथ इस हिसाब से 10 सेंटीमीटर, इसकी विड्थ यानी चौड़ाई 5 सेंटीमीटर, और अगर हम इसकी मोटाई काउंट करें तो ये ऑलमोस्ट 4 सेंटीमीटर होती है। इसका वेट ऑलमोस्ट 120 ग्राम है। अगर लोकेशन देखी जाए तो इसकी लोकेशन कहाँ है, ये कहाँ प्लेस्ड है? ये प्लेस्ड है at the back wall of abdominal cavity, यानी अगर आप अपनी पीठ की तरफ देखें तो पेट का रीजन, यानी जहां पे डायफ्राम एंड होता है, जहां पे आपके लंग्स एंड होते हैं, उससे बिल्कुल नीचे आपके पेट की कैविटी में आपकी पीठ के साथ जुड़ी हैं और रीढ़ की हड्डी के दाएं और बाएं मौजूद है। जैसे इस फिगर में आप देख सकते हैं, ये पीठ के रीजन का एक व्यू है और आप क्लियरली देख सकते हैं कि आखिरी दो पसलियां इसे प्रोटेक्ट करती हैं और ये कहाँ मौजूद है। इससे ऊपर लीवर है और इसी लीवर की वजह से और लंग्स की साइज डिफरेंस की वजह से जो लेफ्ट साइड का किडनी है वो राइट साइड के किडनी से थोड़ा ऊपर की तरफ उठा हुआ है। और हमेशा याद रखिएगा कि किडनी की जो कनकेव साइड है, कनकेव साइड मीन वो रीजन जो अंदर की तरफ कर्व्ड है, धसी हुई है, वो साइड हमेशा रीढ़ की हड्डी की तरफ फेस करती है, यानी उसका फेस हमेशा रीढ़ की हड्डी की तरफ होता है। अगर बात करें इसके स्ट्रक्चर्स की कि किडनी एक्चुअली किन पार्ट्स से मिलकर बना है या किडनी के डिफरेंट पार्ट्स कौन कौन से हैं, तो हम देखते हैं कि पहला पार्ट जो ज़ाहिरी तौर पर हमें नज़र आता है वो है हाइलस। फॉर एग्जाम्पल, अगर हम किडनी की ये कर्व सरफेस देखें, जिसे हमने नाम दिया था कनकेव सरफेस, तो इसके अंदर एक सुराख मौजूद है। ये अब ये जो सुराख है, इस सुराख को नाम दिया जाता है हाइलस का। अब इसका फंक्शन देखें तो किडनीज में इंटर होने वाली सारी स्ट्रक्चर्स, जिनमें blood vessels, lymphatic vessels, nerves और यूरेटर शामिल हैं, वो किडनी में इंटर होती हैं या बाहर निकलती हैं।
और अगर रीजन्स ऑफ द किडनी देखे जाएं तो किडनी के लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन यानी लंबाई के रुख काटे गए सेक्शन में आपको दो रीजन्स नज़र आते हैं, एक को रेनल कॉर्टेक्स कहते हैं, एक को रेनल मेड्यूला कहते हैं। अगर अगर हम इन रीजन्स को डिटेल से स्टडी करें तो देखते हैं पहला रीजन जो नज़र आएगा जो डार्क रेड कलर का होगा, outer region of the kidney, जिसमें कोई स्ट्रक्चर मौजूद नहीं होगी, उसे रेनल कॉर्टेक्स कहेंगे। जैसे इस डायग्राम में आपको एक आउटर बाउंड्री नजर आ रही है जिसके अंदर आपको कॉनिकल स्ट्रक्चर नजर आ रहे हैं, उसके बाहर एक लेयर मौजूद है सेल्स की जो लाइंस की सूरत में आपको नजर आ रही है। पूरा रीजन रेनल कॉर्टेक्स कहलाता है और यही है जो किडनी को इसका डार्क रेड कलर देता है। और अगर रेनल मेड्यूला की बात करें तो अंदर का स्ट्रक्चर, अंदर का रीजन जिसके अंदर वो सारे स्ट्रक्चर्स मौजूद है जिन्हें हम इन डिटेल स्टडी करेंगे, ये जो रीजन है, ये जो पेल रेड कलर का रीजन है, ये सारा रीजन क्या कहलाएगा? रेनल मेड्यूला। अब रेनल मेड्यूला के अंदर कुछ कोनिकल स्ट्रक्चर्स आपको नजर आ रहे होंगे। इन कोनिकल स्ट्रक्चर्स को हम नाम देते हैं रेनल पायरामिड्स का। और आखिर में रेनल पेल्विस, ये कॉन्सेप्ट है जो अक्सर बच्चों को परेशान कर देता है। हमने हाइलस की बात की थी, हाइलस वो जगह थी जहां से स्ट्रक्चर्स किडनी में इंटर हो रहे थे या बाहर आ रहे थे, और ये एक सुराख था बेसिकली। जबकि जो यूं समझ ले बेस ऑफ यूरेटर है, यानी वो जगह जहां पे यूरेटर बन रही है या जहां पे सारे कॉनिकल स्ट्रक्चर्स यानी रेनल पायरामिड्स प्रोजेक्ट कर रहे हैं और वो एक बड़ी नाली प्रोड्यूस करवा रहे हैं जिसे यूरेटर कह रहे हैं, उस हॉलो फनल शेप को, उस फनल शेप कैविटी को हम रेनल पेल्विस का नाम देते हैं। तो ये चीज़ अपने जहन में रखिएगा बेटा, ये चीज़ अक्सर कंफ्यूज करती है। The base of ureter is called renal pelvis, जबकि वो सुराख जिससे यूरेटर इंटर हो रही है अंदर या नालियां इंटर हो रही हैं, ब्लड वेसल्स इंटर हो रही हैं, वो सुराख क्या कहलाएगा? हाइलस कहलाएगा। ये कॉन्सेप्ट अक्सर बच्चे जो है रॉन्ग करके आ जाते हैं, जब डिफरेंस आता है तो वो हाइलस की जगह पेल्विस और पेल्विस की जगह हाइलस लिखाते हैं। अब अगर इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और फॉलोअप लें तो इसमें जो क्वेश्चन अब बनते होते हैं बेसिकली लॉन्ग क्वेश्चन के तौर पर ही आता है। Write note on structure of kidney, पूरा एक लॉन्ग क्वेश्चन आ जाता है। दूसरा क्वेश्चन है differentiate between hilus and renal pelvis. अभी मैंने आपको बेसिक डिफरेंस बताया। हाइलस एक्चुअली वो सुराख है जिसके जरिए से जो स्ट्रक्चर्स हैं वो किडनीज के अंदर इंटर होती हैं, बाहर आती हैं। रेनल पेल्विस क्या है? बेस ऑफ यूरेटर है, यानी वो जगह जहां से यूरेटर शुरू होती है। अब differentiate between renal medulla and renal cortex अगर देखा जाए तो रेनल कॉर्टेक्स वो रीजन है जो किडनी को इसका डार्क कलर दे रहा है, यानी आउटर रीजन, और जो इनर रीजन है पेल रेड कलर का जिसमें डिफरेंट स्ट्रक्चर्स मौजूद हैं उसे रेनल मेड्यूला का नाम देते हैं। अब व्हाट इज रेनल पायरामिड या what are renal pyramids? Renal pyramids क्या हैं? uh, हमने देखा कि रेनल मेड्यूला के अंदर कुछ कॉनिकल स्ट्रक्चर्स मौजूद हैं, उन कॉनिकल स्ट्रक्चर्स को हमने नाम दिया रेनल पायरामिड्स का।
अब अगर इन क्वेश्चंस को मार्क करें तो हेडिंग्स जो मैंने आपको बनवाई है वो जहन में रखिएगा। अब ये पहली लाइन जो होगी ये किसकी होगी? शेप एंड कलर की। यहाँ से लेकर 120 ग्राम तक ये जो रीजन होगा ये क्या होगा? ये इसका होगा साइज एंड वेट। इसके बाद आएगी इसकी लोकेशन। लोकेशन आपने यहाँ से स्टार्ट करनी है और वर्टिब्रल कॉलम तक आपने लेके जानी है। नेक्स्ट पेज 23 पर। अब इसके बाद हाइलस की डेफिनेशन और इसका फंक्शन आता है, तो डेफिनेशन इतनी है, इसके आगे इसका फंक्शन स्टार्ट हो जाता है कि ये किससे कंसर्न है और जुड़ी हुई है। अब अगर नेक्स्ट पर आए तो क्वेश्चन आता है differentiate between renal cortex and renal medulla, तो आपने यहाँ से निशान लगाना है रेनल कॉर्टेक्स के लिए और यहाँ से रेनल मेड्यूला तक के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है व्हाट आर रेनल पिरामिड, एक लाइन का इसका आंसर है यहाँ से यहाँ तक। इसके बाद आएगा जी व्हाट इज रेनल पेल्विस, तो रेनल पेल्विस के लिए यहाँ से यहाँ तक निशान लगाना है। अगर रेनल पेल्विस और हाइलस के दरमियान डिफरेंस आ जाए तो आपने क्या करना है, आपने दोनों को दरमियान में लाइन लगानी है और दोनों तरफ आपने हेडिंग्स देकर जैसे आप यूजुअली डिफरेंस लिखते होते हैं उसी तरह से आप इसे लिखेंगे। अब इसकी डायग्राम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लॉन्ग क्वेश्चन में आ जाता होता है, और draw the label diagram of structure of kidney अगर पेपर में आ जाए, इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन है, तो उसके लिए आपने एक सिंपल सी डायग्राम बनानी है, मैंने बनाई हुई है। तो हमें पेंटर बनने की तो ज़रूरत नहीं होती, सिंपल से ही हम इसे बना लेते होते हैं। इसमें अगर हम इसे लेबल करना चाहें तो पहले आएगा रेनल कॉर्टेक्स, इनका इसका इंटरनल रीजन जो होगा डार्क कलर का वो रेनल मेड्यूला। यहाँ पर डार्क लाइट की ज़रूरत नहीं है आपको, आप बीच में कोई रीजन आप मेंशन कर सकते हैं रेनल मेड्यूला का। उसके बाद कॉनिकल स्ट्रक्चर रेनल पायरामिड्स, इसके बाद आएगा हाइलस, वो सुराख जिसके अंदर से नालियाँ इंटर हो रही हैं। इसके बाद आएगा रेनल पेल्विस यानी बेस ऑफ द यूरेटर। इनमें से दो नालियाँ हम, मैं पहले बता चुका हूँ, इन दोनों नालियों में से किसी एक को आप आर्टरी और वेन आप कंसीडर कर सकते हैं। मैंने स्पेसिफाई कर दिया है ऊपर वाली को आर्टरी और नीचे वाली को वेन मैंने यहाँ पे कंसीडर किया हुआ है। उम्मीद करता हूँ समझ ज़रूर आई होगी। जहाँ तक आपके माइंड में कोई क्वेश्चन है आप कमेंट बॉक्स में आए, क्वेश्चन करें, इंशाल्लाह आपका कॉन्सेप्ट क्लियर करवाया जाएगा। वस्सलाम, दुआओं में याद रखिएगा।